हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है MK Sir Inspiration के एक और बेहतर वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है उसके लिए बहुत सारे स्टूडेंट के पिछले कुछ दिनों से नहीं बल्कि कुछ महीनों से कमेंट आ रहे थे कि सर किसी भी कार्बनिक यौगिक के sanrachna sutra को कैसे बनाएं। और हम बात करें दोस्तों, अगर आपको chemistry सीखना है then starting कहां से होती है, यहीं से होती है। अगर आप क्लास नाइन्थ में पढ़ रहे हो, टेंथ में, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में या फिर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, then आपके लिए ये इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, क्योंकि ये chemistry की जड़ होती है। अगर आपको chemistry सीखना है तो यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा और बिना इनके आप chemistry कभी नहीं सीख सकते हो, मैं ये दावे के साथ कह रहा हूँ। अगर आप किसी भी कार्बनिक यौगिक के sanrachna sutra को बनाना सीख गए तो chemistry आपको आसान लगेगी। डेफिनेटली आप बहुत ही सिंपल तरीके से किसी भी टॉपिक को समझ सकते हो, बशर्ते आपको यौगिक का sanrachna sutra बनाना आना चाहिए। ठीक, तो चलिए हम बहुत ही सिंपल तरीके से देख लेते हैं कि किसी भी कार्बनिक यौगिक के sanrachna sutra को कैसे बनाते हैं, क्योंकि अगर पौधा खड़ा करना है तो जड़ तक जाना है, जड़ मजबूत होनी चाहिए। अगर आपको जड़ मजबूत करनी है तो ये टॉपिक आपके सामने है, क्योंकि हमने बताया कि बिना इनके आप chemistry नहीं सीख सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि किस तरह से हम sanrachna sutra बनाएं। उससे पहले आपको कुछ चीजें याद करनी है, ज्यादा नहीं, don't worry, परेशान मत रहिए। आज के बाद चुटकियों में आप sanrachna sutra बना पाएंगे। सबसे पहले हम इनको यहां पर लिखा है, बस आपको इतना चीज याद करना है। और याद क्या करना है, बस आप ये जानिए कि जो कार्बन है दोस्तों, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है बताइए, छह होता है। यानी बाह्य कोश में कितने इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, ठीक ना। देखिए, यानी अगर हम बात करें जैसे कार्बन है तो बाह्य कोश में जैसे चार इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक, बाह्य कोश में चार इलेक्ट्रॉन होता है। यानी ये जो कार्बन का ये संरचना है इस तरह से बनेगा। और इसके sanrachna sutra को अगर हम बनाएंगे तो हम इसको कैसे बनाएंगे, इसको हम इस तरह से बनाएंगे। यानी कार्बन क्या होगा, कार्बन इस तरह से, कार्बन में क्या होंगे, ये जो आपके बंध दिखाई पड़ रहे हैं इसकी संरचना इस तरह से होगी, यहीं पर आपको एलिमेंट्स तत्वों को जोड़ना है। उसके बाद हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है, यानी जो हाइड्रोजन में होता है हम बात करें तो बाह्य कोश में एक इलेक्ट्रॉन है, यानी हाइड्रोजन जो है फ्रेंड्स वो क्या है कि केवल एक के साथ ही साझा करेगा, एक के साथ ही बंध बनाएगा।
उसके बाद ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन कितना है, आठ होता है। ऑक्सीजन कितना, आठ, लेकिन बाह्य कोश में कितने, छह इलेक्ट्रॉन। तो अगर हम ऑक्सीजन को देखेंगे फ्रेंड्स, ऑक्सीजन को बाह्य कोश में कितने इलेक्ट्रॉन, छह, तो यहां से एक दो तीन चार, चार में तो अष्टक पूरा होगा, लेकिन क्या है एक और यहां से एक लगा दिए, तो भाई साहब यहां से ध्यान से समझना दोस्तों, ये दो युग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे और दो अयुग्मित। तो बात करें इसका मतलब यह है दोस्तों कि ऑक्सीजन क्या है कि दो के साथ बंध बनाएगा, ठीक ना, किसी दो के साथ, क्योंकि इसमें दो युग्मित इलेक्ट्रॉन है लेकिन अयुग्मित क्या है, दो ही हैं, तो इसका मतलब ये दो के साथ बनाएगा, ठीक। उसके बाद नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन कितना होता है, सात, नाइट्रोजन सात होता है दोस्तों। अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो बाह्य कोश में पांच इलेक्ट्रॉन आएंगे। तो इस तरह से जैसे नाइट्रोजन है, जैसे एक दो तीन चार, अगर हम देखेंगे पांच है तो एक लगा दिए, इसका मतलब एक दो तीन, तो तीन शेष रह गए, यही तीन साझा कर लेंगे, यानी एक तो युग्मित है, बाकी तीन क्या होंगे, साझा कर लेंगे, तो इसकी संरचना इस तरह से बनेगी। उसके बाद हम हैलोजन है, हैलोजन जैसे क्लोरीन परिवार के तत्व जो वर्ग सत्रह के तत्व हैं कि हाय लैला ने किया रब से फरियाद, यानी क्या होता है कि जिसमें हीलियम होता, सॉरी उस फूल कली बरखा आई अठारह साल बाद, यानी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक। उसमें तो अगर हम बात करें तो बाह्य कोश में इसमें भी कितना इलेक्ट्रॉन होता है, जैसे अगर फ्लोरीन करेंगे, जैसे क्लोरीन दो आठ दस सात सत्रह, बाह्य कोश में सात इलेक्ट्रॉन, ठीक। तो यानी दो एक दो तीन चार हो गए, तो एक यहाँ से पाँच हो गया, एक यहाँ से और एक, हाँ कितना, दो दो चार दो छः एक सात ना। तो इसका मतलब क्लोरीन भी, जो क्लोरीन परिवार हैलोजन है यानी वर्ग सत्रह के तत्व हैं, उनमें अगर हम बात करें जैसे क्लोरीन है, फ्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन, तो ये चीज़ें इसमें ध्यान से देखना, ये भी किसी एक के साथ साझा करेंगे क्योंकि बाकी तो सभी क्या हैं, पेयर में हैं, जोड़े हुए हैं। बात समझ में आ गया? ये आपको ध्यान में रखना है मेरे दोस्त कि कार्बन क्या है, ये चार के साथ साझा करेगा, हाइड्रोजन किसी एक के साथ, ऑक्सीजन दो के साथ, यानी ये डबल बंध समझ लो बनाता है। उसके बाद ये नाइट्रोजन तीन और उसके बाद क्लोरीन, जैसे इसमें जो भी है ये चीज़, ठीक है ना, इसमें फास्फोरस वगैरह भी आता है तो उसको भी लिख लेते हैं, उसे नहीं देखना। अब चलिए हम सीख लेते हैं कि कैसे बनाना है, इनको बनाना कैसे है, ध्यान से समझिए कि इसका संरचना बनाएंगे। कार्बन, हमने बताया कि कार्बन की अगर हम संरचना बनाएंगे तो ऐसे, और हाइड्रोजन किस एक, तो ध्यान से समझना, जैसे अगर हम हाइड्रोजन, देखिए दोस्तों ये कार्बन का हो गया और हाइड्रोजन का समझ लो एक होता है, ये इसी में डंडे के साथ जुड़ गया। तो कहने का मतलब ये है जो हाइड्रोजन होगा, एक हाइड्रोजन इससे जुड़ गया है, एक हाइड्रोजन इससे जुड़ गया है, एक हाइड्रोजन इससे जुड़ गया है, एक हाइड्रोजन इससे, तो ये इसका sanrachna sutra हो गया है ना, सिंपल, क्योंकि हाइड्रोजन किसी एक के साथ ही पेयर करेगा, एक के साथ ही जुड़ेगा। C2 है, जैसे पहले देखिए एक C है तो हम बता देते हैं यहां से एक दो तीन चार, तो ये हाइड्रोजन के चार हो गए कार्बन। और उसके बाद हमने यहाँ पे बना दिया, तो भाई ये तो साझा कर रहा है, तो एक यहाँ पे हो गया इसका, एक यहाँ, एक यहाँ, तो देखिए इसका एक दो तीन चार हो गया, इसमें भी एक दो तीन चार हो गया। अब हाइड्रोजन एक के साथ ही जुड़ेगा, तो एक हाइड्रोजन इसके साथ जुड़ गया, फिर एक हाइड्रोजन जो है इसके साथ जुड़ रहा है, एक हाइड्रोजन इसके साथ, और उसके बाद एक हाइड्रोजन इसके साथ, एक हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ेगा और एक हाइड्रोजन यहाँ पे, तो सी टू एच सिक्स ये इसकी संरचना हो गई। अब आ, बात आती है, अब थोड़ा डिफिकल्ट देखते हैं कि सी टू एच टू इसका, इसका स्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे ये समझिए। जैसे हमने बताया कि ये सी है, तो यहाँ पर हम इस तरह से लिखेंगे ना, लिखेंगे, बिल्कुल लिखेंगे, लेकिन दोस्तों ध्यान से समझिएगा कि जैसे C2 है तो चलिए C2 लिख दिया, इस तरह से बन गया। हाइड्रोजन दो ही हैं, तो भाई साहब अगर हम हाइड्रोजन एक लगा दिए, चलिए एक जुड़ गया, और उसके बाद यहाँ से ऐसे लगा दिए, बाकी सब बचे हैं, तो इसकी संरचना हम इस तरह से ना बनाकर इसको क्या करेंगे, क्योंकि हाइड्रोजन किसी एक के साथ ही जोड़ा बनाएगा, एक के साथ ही जुड़ेगा, हमें कार्बन का चार पूरा करना है, तो एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, यानी इस कार्बन का एक दो तीन और एक तो इसके साथ जुड़ गया चार, इसका भी देखिए एक दो तीन और एक ये इसके साथ चार, तो ये इसकी स्ट्रक्चर बन गई। थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा लेकिन चीज़ें प्रैक्टिस करने से आपको इजीली समझ में आ जाएंगी। बात समझ में आया? चलिए अब इसको बनाना है सी एच थ्री। जैसे सी है, अब ध्यान समझिए, कह रहा है कि सी के साथ एच तीन है, एक एच यहां पर लगा दिए, एक एच यहां पर लगा दिए, एक एच यहां पर लगा दीजिए, और उसके बाद क्या कह रहा है भाई साहब बी आर, तो बी आर हम इसमें लगा देते हैं। प्रॉब्लम किसकी बात, किस बात की है, सी एच थ्री, सी है, और उसके बाद क्योंकि एक हाइड्रोजन केवल हाइड्रोजन क्या किसी एक के साथ ही पेयर करेगा, ठीक है ना, तो एक हो गया इसके साथ, एक इसके साथ, एक इसके साथ, एक बचा है, तो भाई साहब ये बी आर के साथ जुड़ जाएगा। बात समझ में आई? ठीक। अब आता है कि C H three O H. अब यहाँ से थोड़ा चीज़ें और भी डिफिकल्ट होंगी, बट आपको घबराना नहीं है, ठीक है ना। इसको कैसे बनाएंगे, कह रहा है कि सी थ्री, हमने पहले बताया कि इसकी स्ट्रक्चर आप कार्बन की बना दीजिए, कह रहा कि सी एच थ्री, तो एच एक जुड़ गया, दो जुड़ गया, तीन जुड़ गया। फिर कह रहा कि सी एच थ्री हो गया, फिर ओ है, ओ है, ध्यान से समझिएगा, ओ है तो ओ जोड़ दिया, लेकिन ओ, ओ में क्या होता है, दो के साथ साझा करता है, क्योंकि ध्यान से समझिए एक दो तीन चार, समझ लीजिए ये पेयर्स कंप्लीट हैं, एक और बचा है, एक और बचा है ना, तो इसी इसमें तो इसको एच नहीं जोड़ना है, तो ये हो गया एच। बात समझ में आई? इसको लिखिए या ना लिखिए तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं, या इसको यहाँ पर ना लगाकर कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, इसको यहाँ पर ऐसे कर सकते हैं, ठीक। तो इसमें कोई घबराना नहीं है कि यहाँ पर नीचे ही क्यों लगा दिए, तो आप कहीं भी लगा सकते हैं। तो ध्यान से समझना है ना, ये क्या है, एक दो तीन चार, इस कार्बन का अष्टक पूरा है, चार कार्बन है, है ना। ये इसमें देखिए एक दो तीन चार, इसका अष्टक पूरा है, और एच तीन है, एक दो तीन लगा दिया। फिर उसके बाद ओ है तो ओ जुड़ गया, लेकिन ओ क्या है, किसी दो के साथ पेयर बनाएगा, तो एक ओ इसके साथ बना रहा है और एक ओ क्या है, एच के साथ, और एच भी किसी एक के साथ जुड़ता है। अब आएगा सी टू एच फाइव, ठीक, तो इसको बनाएंगे सी टू, हम चलिए सी टू ले लेते हैं, सी टू है, और ध्यान से समझना, या ऐसे आपको नहीं समझ में आ रहा, केवल इतना करिए, सी है तो हमें देखिए सी है तो यहां से एच फाइव करना है, तो एक एच, दो एच, तीन एच, उसके बाद फिर ये सी हो गया, तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, इसका अष्टक पूरा। अब इसमें एक दो हो गया, एक यहाँ लगाएंगे, एक यहाँ, तब इसका चार होगा। लेकिन ये ध्यान से समझिएगा, अब देखिए तीन हो गया है तो एक एच यहाँ पर लगाएंगे दोस्तों, एक एच यहाँ पर लगाएंगे, ये हो गया आपका कितना, सी टू एच फाइव। अब ओ है, ओ लगा दिया, लेकिन ओ क्या है, ओ में हमने बताया ना कि दो क्या होते हैं, पेयर्स होते हैं, बाकी यहाँ दो क्या है, अनपेयर्स होते हैं, अयुग्मित जोड़े, ये युग्मित हैं, ये अयुग्मित हैं, तो यही जो एच बचा है वो लगा दिए आप यहाँ पर, ठीक है ना। कितना सिंपल, बहुत ही सिंपल है, इसमें ज़्यादा आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बस आप धीरे धीरे चीज़ें प्रैक्टिस करने से सीख जाएंगे। C three H eight, C three H eight है तो इसको भी तो बनाना आसान है, वन टू थ्री, तो इसको पहले इसका अष्टक पूरा करिए, तो हमने बताया हाइड्रोजन जोड़ना है आपको, हाइड्रोजन एक एक जोड़ दीजिए, ठीक। अब इसमें भी हाइड्रोजन जोड़ दीजिए तो इसका भी अष्टक एक दो तीन चार पूरा हो गया, और इसका भी अष्टक पूरा करना है, तो देखिए सी थ्री एच एट, ये तो एकदम सिंपल सा था, सी थ्री एच एट इस तरह से बन जाएगा, ठीक। अब उसके बाद यहाँ पर बनाना है C H three C O C H three. अब यहाँ से चीज़ें थोड़ा आपको डिफिकल्ट लगेंगी। देखिए सी है तो आप यहाँ से सी लिख दीजिए फ्रेंड्स, एच थ्री है वन, फिर टू थ्री। फिर उसके बाद क्या है दोस्तों, फिर उसके बाद क्या है, सी है, सी लगा दिया। फिर अब ध्यान से समझिएगा, अब बात आती है ओ, और ओ हमेशा यहाँ से ध्यान देना, ओ क्या है तो ओ आपको कहीं पर लगा दीजिए, ओ लगा दिए। अब कहेंगे दो क्यों लगाया, तो अभी हमने बताया ना कि ये दो क्या है, दो इसमें ये तो एक पेयर हो गया, ये एक पेयर हो गया, ये क्या है, दोनों खाली हैं, तो ये दो बंद के साथ समझ लो जुड़ गया। उसके बाद अब क्या है, फिर सी, हाँ कहाँ गया, हाँ फिर सी है तो हमने फिर सी लगा दिया, और उसके बाद इसमें एच थ्री है, वन टू थ्री, है ना। चीजें आसान, बहुत ही सिंपल है। जब भी आपको दोस्तों सी ओ दिखाए दिख जाए तो आप क्या करिए, सी डबल बॉन्ड ओ करके ऐसे लिख दीजिए, ठीक ना। सी एस थ्री था, सी एस थ्री का स्ट्रक्चर हमने यहाँ पर बनाया। उसके बाद फिर दोस्तों सी लिखा, फिर हमने बताया कि ओ है तो ओ हमेशा ये समझ लीजिए ये दो के साथ बना रहा है, तो ये क्या है कि इसमें दो, ये आपका दो साझा कर लेगा। अब यहाँ से एक ये है, एक ये है, तो यहाँ से सी वन टू थ्री फोर, ठीक, कार्बन का स्टक पूरा हो गया इसका। और उसके बाद इसका भी एक दो तीन चार हो गया, और हाइड्रोजन, तो C S three C O C S three बन गया। अब देखिए C S three O C H three O C H three, अब इसको कैसे बनाएंगे, इसको बनाएंगे C H three one two three होगा मेरे प्यारे बच्चों, बिल्कुल होगा सी एच थ्री। अब उसके बाद देखिए करना क्या है, आपको ओ लिखना है, तो क्या करेंगे, ओ लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे, जरा बताइएगा, सी एच थ्री ओ उसके बाद सी एच थ्री। अब ये बताओ सी एच थ्री ओ और उसके बाद सी एच थ्री, क्या ये सही है, क्या ये सही है, जरा बताइएगा, क्या ये सही है, बोलिए सही है कि गलत है? जी बिल्कुल सही है। अब देखिए हमने क्या कहा, ऑक्सीजन है एक दो एक दो एक दो, ये दो रह गए, तो भाई साहब ये ऑक्सीजन एक इससे साझा कर रहा है किससे, क्योंकि इसमें दो युग्मित इलेक्ट्रॉन तो ऑलरेडी हैं। कार्बन के बाह्य कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितना होता है, कार्बन में, कार्बन देखिए हाइड्रोजन एक, हीलियम दो, लिथियम तीन, बेरिलियम चार, बोरान पाँच, कार्बन छः, तो दो चार छः, तो दो हो गए, दो चार हो गए, और ये दोनों दोनों अलग अलग यानी इस इन दोनों से मिल गए। अब यहाँ पर हम डबल बंद करके ओ नहीं लगा सकते हैं, नहीं ये तो कितना हो गया भाई, ये दो दो चार एक पाँच बन जाता, तो इसको हम इस तरह से बनाएंगे, ठीक ना, क्योंकि दो युग्मित इलेक्ट्रॉन हैं, बाकी ये दोनों क्या है, अनपेयर हैं, इनके जोड़े नहीं हैं, तो यही तो दोनों आपस में जुड़ रहे हैं दोनों तरफ से, ठीक। अब उसके बाद आप इसको किसी भी तरह से बना सकते थे। यहां से लिखने के बाद ध्यान से समझिए, इसको लिखने के बाद यहां पर ऐसे करके सी एच थ्री नीचे लिख सकते थे। अब इसको कैसे बनाएंगे, इसको ध्यान से समझिएगा, इसको कैसे बनाएंगे, है एच सी एच ओ। अब देखिए सी है, अब समझिएगा एच है, एच लगा दिया, ठीक, एच है, उसके बाद सी है, फिर कह रहा है, तो अब देखिए इसमें एक एच यहां पर आप लगा दीजिए और डबल बंद करके ओ बन गया, ठीक ना। क्या बन गया ये एच सी एच ओ। या ऐसे कर दीजिए या फिर इसको हाँ ऐसे ही कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक। या फिर हमने कहा इसको अगर ऐसा नहीं करना चाहते हैं, देखिए एच हो गया फ्रेंड्स, सी बनाइए, ऐसे करके ओ लगा दीजिए, ठीक, और उसके बाद फिर कहीं पे आप एच लगा दीजिए, ठीक, ये बन गया कि एच एच सी एच ओ। अब देखिए क्योंकि इसका अष्टक पूरा हो गया ना, एक दो तीन चार, हमने बताया ना ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन में ये इसके साथ दो ही बंध में समझ लो जुड़ गया है। जब भी आपको सी ओ दिखाई पड़े सी ओ, तो आप ऐसे सी डबल बॉन्ड ओ करके जोड़ दीजिएगा। और उसके बाद हमने बताया एक के साथ ये हाइड्रोजन जुड़ गया, एक के साथ इधर हाइड्रोजन जुड़ गया, तो इसका अष्टक एक दो तीन चार, इसका कार्बन का अष्टक पूरा हो गया। तो इस तरह से इसकी स्ट्रक्चर बन जाएगी। बात समझ में आई? इसमें कोई भी समस्या नहीं होनी चाहिए। अब इसी आधार पर आप कितने भी कार्बनिक यौगिक, कितने भी टफ कार्बनिक यौगिक होंगे, उनके स्ट्रक्चर को, उनकी sanrachna sutra को आप इजीली बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं किसी और ऐसे मज़ेदार टॉपिक के साथ। जय हिंद।